अब हम लोग मुगल साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे। हम लोगों ने औरंगजेब, मुगल साम्राज्य में औरंगजेब के बारे में पढ़ रहे थे। तो अब हम लोग औरंगजेब का, मुगल शासक औरंगजेब का धार्मिक नीति थोड़ा देख लेते हैं। धार्मिक नीति औरंगजेब का। औरंगजेब जो था इस्लामिक रूप से थोड़ा कट्टर शासक था। इस्लामी कानूनों का वह अक्षरशः पालन करता था। इस्लामी कानून को वह जो है <clears throat> उसी प्रकार पालन करता था। उसमें कोई, जैसे अकबर था तो इस्लामिक कानून की जगह पर जो है हिंदुओं को भी तरजीह देता था, लेकिन औरंगजेब था इस्लामी कानून का अक्ष, मतलब जैसा इस्लामी कानून है उसका उसी प्रकार पालन करना। ये जो था औरंगजेब कट्टर सुन्नी मुसलमान था, कट्टर सुन्नी मुसलमान था, और इसलिए इसने अपने आप को जिंदा पीर कहा। औरंगजेब ने अपने आप को जिंदा पीर कहा और शाही दरवेश कहा, शाही दरवेश कहा। इसने कट्टरता का परिचय दिया, थोड़ा सा कट्टर था। और सिक्का पर जो कलमा खुदवाया जाता था, कलमा का अर्थ हुआ कुरान की आयत खुदवाया जाता था, उसको इसने बंद करवा दिया। औरंगजेब ने उसको बंद करवा दिया। औरंगजेब ने क्या किया कि पारसी जो नौ वर्ष होता था नौरोज़, उसको भी बंद करवा दिया। पारसी नौ वर्ष नौरोज़ को भी बंद करवा दिया। जो संगीत वगैरह बजता था सार्वजनिक रूप से, उसको भी बंद करवा दिया। सार्वजनिक संगीत, सार्वजनिक समारोह, ये सब पर जो है इसने प्रतिबंध लगवा दिया। जुआ खेलना पर प्रतिबंध लगा दिया, शराब पीना पर, भांग खाने पर, ये सब पर जो है प्रतिबंध लगवा दिया इसने। इसने हिंदुओं पर तीर्थ यात्रा कर भी लगा दिया, हिंदुओं पर तीर्थ यात्रा कर भी लगा दिया, जो औरंगजेब ने समाप्त कर दिया, सॉरी अकबर ने समाप्त कर दिया था, लेकिन औरंगजेब ने पुनः जो है तीर्थ यात्रा कर लगा दिया। 1163 में सती प्रथा पर इसने प्रतिबंध लगा दिया, सती प्रथा पर औरंगजेब ने प्रतिबंध लगा दिया। शासन के ग्यारहवें वर्ष में झरोखा दर्शन जो है इसने प्रतिबंध लगा दिया। झरोखा दर्शन जो है सम्राट जो है अपना जो बालकनी में जाके, प्रांगण में जाके जनता, आम जनता को दर्शन दिया करता था सुबह सुबह, तो शासन के ग्यारहवें वर्ष में औरंगजेब ने झरोखा दर्शन बंद करवा दिया। शासन के बारहवें वर्ष में औरंगजेब ने तुलादान, तुलादान प्रथा होती थी। तुलादान में होता था कि शहंशाह को सोना चांदी से तोला जाता था, फिर वह तो उसको जो है अपने शासन के बारहवें वर्ष में औरंगजेब ने तुलादान प्रथा को भी बंद करवा दिया। औरंगजेब ने सार्वजनिक सदाचार निरीक्षक एक नियुक्त किया जो मुहतसिब कहलाता था। औरंगजेब ने मुहतसिब नामक एक अधिकारी का नियुक्ति किया जो सार्वजनिक सदाचार पर नियंत्रण रखता था। तो ये सब औरंगजेब ने धार्मिक रूप से कुछ काम किया था।
औरंगज़ेब ने धार्मिक रूप से जो है काम किया था। उसके बाद धार्मिक औरंगज़ेब की जो है राजनीतिक नीति, अब राज राजपूत नीति थोड़ा देख लेते हैं। राजपूत नीति। तो अकबर और जहांगीर शाहजहां ने जो राजपूत, अकबर ने जो राजपूत नीति का निर्माण किया था, नींव डाला था, उसको जहांगीर और शाहजहां ने मेंटेन रखा, लेकिन औरंगज़ेब ने थोड़ा सा उसमें थोड़ा सा परिवर्तन नहीं, बहुत बड़ा परिवर्तन ला दिया। लेकिन फिर भी जो है शाहजहां के समय में हम देखते हैं तो चौबीस दशमलव चौबीस दशमलव सात परसेंट जो है हिंदू मनसबदार मनसबदार थे। वहीं औरंगज़ेब के समय में तैंतीस परसेंट हिंदू मनसबदार थे। तो यह बात नहीं था कि औरंगज़ेब राजपूतों के साथ, हिंदुओं के साथ जो खराब व्यवहार के बाद भी मनसबदारों की संख्या के दृष्टिकोण से जो है तैंतीस परसेंट मनसबदार औरंगज़ेब के समय थे। वहीं शाहजहां के समय चौबीस दशमलव सात परसेंट थे। इस समय तीन राजपूत राज थे। आमेर आमेर का राजा जयसिंह था, आमेर का राजा जयसिंह था, मेवाड़ का राजा जो है राज सिंह था और मारवाड़ का राजा जसवंत सिंह था। ये तीन राजा महत्वपूर्ण थे। जसवंत सिंह का अफ़गानिस्तान में जमरूद का लड़ाई हो रहा था तो 1679 में जसवंत सिंह की मृत्यु हो गई। जसवंत सिंह जब मरा तो उसको कोई पुत्र नहीं था, लेकिन जैसे ही जसवंत सिंह की मृत्यु हुई हो गई तो उसकी पत्नी, एक पत्नी ने जो है अजीत सिंह को जन्म दिया। तो अजीत सिंह जो है वैध दावेदार था, लेकिन क्या किया औरंगज़ेब जो है इनको मतलब अजीत सिंह को वैध शासक मानने से इनकार कर दिया। तो जसवंत सिंह और अजीत सिंह का जो सेना नायक था दुर्गादास राठौर, वो औरंगज़ेब से कहा कि आप जो है अजीत सिंह को जसवंत सिंह के बाद वैध शासक मारवाड़ का घोषित कीजिए। तो औरंगज़ेब ने शर्त रखा कि ठीक है, हम अजीत सिंह को मारवाड़ का वैध शासक मान लेते हैं, बदले में अजीत सिंह जो है इस्लाम धर्म स्वीकार कर ले। लेकिन यह बात न अजीत सिंह माने और न दुर्गादास राठौर माने, और लगभग तीस साल तक जो है अजीत सिंह और दुर्गादास राठौर जो है मुगलों के खिलाफ लड़ते रहे। 1679 में ये युद्ध शुरू हुआ था और 1709 में जाके 30 साल जब हुआ तो औरंगज़ेब की जब मृत्यु हो गई 1707 में, तो 1707 में बहादुर शाह प्रथम शासक बने और 1709 में उन्होंने अजीत सिंह को मारवाड़ का शासक स्वीकार कर दिया। तो इस प्रकार से ये तीस साल के युद्ध के बाद मारवाड़ को जो है फिर से अजीत सिंह के रूप में राजा, वैध राजा मान लिया गया, मुगलों ने मान लिया। लेकिन एक चीज़ है कि इस, इसमें जो है अगर कहा जाए कि पूर्ण रूप से न वो मेवाड़ का दमन कर सका औरंगज़ेब और न मारवाड़ का, लेकिन इतना जरूर हुआ कि औरंगज़ेब ने एक विश्वसनीय मित्र को खो दिया। औरंगज़ेब ने जो है एक विश्वसनीय मित्र को खो दिया।
औरंगज़ेब ने एक विश्वसनीय मित्र को खो दिया। 1661 में बुंदेला विद्रोह हुआ। बुंदेला विद्रोह में 1661 में बुंदेला विद्रोह में, और बुंदेला विद्रोह ओरछा का शासक चंपत राय, ओरछा का शासक था चंपत राय, उसको औरंगज़ेब के मुगल शासक औरंगज़ेब के समय विद्रोह किया था, लेकिन यह हार गया। तो गलानी में चंपत राय ने आत्महत्या कर लिया। ओरछा जो बुंदेला नेता था चंपत राय, आत्महत्या कर लिया। फिर बाद में बुंदेला विद्रोह का कमान संभाला छत्रसाल, लेकिन छत्रसाल जो है मुगलों का बहुत ही सेवा किया और मुगलों के खिलाफ बीजापुर और पुरंदर का जो लड़ाई हुआ था जैसे शिवाजी के विरुद्ध, उसमें छत्रसाल ने मुगलों का काफ़ी सेवा किया। तो मुगल काफ़ी खुश भी हो गए। लेकिन बाद में इसको लगा छत्रसाल को कि शिवाजी जब मुगलों से लड़ सकते हैं तो मैं क्यों नहीं लड़ सकता हूँ। तो इसी बात से शिवाजी से प्रेरणा लेकर प्रेरणा लेकर सत्रह सौ सात में छत्रसाल ने जो है एक स्वतंत्र बुंदेलखंड राज्य का स्थापना कर लिया। तो यह हो गया बुंदेलखंड बुंदेला विद्रोह जो औरंगज़ेब के समय हुआ था वह। उसके बाद भारत के उत्तर पश्चिम भाग में अफगान अफ़गानिस्तान है, तो अफ़गानिस्तान में विद्रोह हो गया one six seven six seven में पृथक अफगान राज्य के लिए। उस समय रोशनिया संप्रदाय जो है, रोशनिया नामक धार्मिक संप्रदाय जो है, इस पृथक अफगान राज्य को जो है हवा दिया। ठीक, भागू के नेतृत्व में अफगानियों ने विद्रोह कर दिया, लेकिन मुगल शासक अकमल खां को, मुगल सूबेदार अकमल खां ने इस विद्रोह को, सॉरी अमीर खां ने, मुगल सूबेदार अमीर खां ने इस विद्रोह को दबा दिया। लेकिन बाद में एक अफरीदी अफरीदी नेता अफरीदी नेता अकमल खां जो है इस क्षेत्र में उभरे और उन्होंने स्वयं को राजा घोषित कर दिया अफगानिस्तान अफगानियों का, और अपने नाम का सिक्का, अपने नाम का खुतबा पढ़वाया और सिक्का चलवाया। तो यही है आपका अफगान विद्रोह। अफगान विद्रोह 1667 में औरंगज़ेब के समय में हुआ था और इसको आप पृथक अफगान राज की स्थापना करना मुगलों के खिलाफ रोशनिया धार्मिक संप्रदाय ने इसको जो है सैद्धांतिक पृष्ठभूमि प्रदान किया। भागू जो थे अफगानों के नेता थे, लेकिन अमीर खान ने जो मुगलों के गवर्नर थे, सूबेदार थे, उसने भागू के विद्रोह को दबा दिया। बाद में अकमल खां जो है, जो अफरीदी नेता था, उसने जो है इस अफगानी का विद्रोह को कमान संभाला और अपने आप को राजा घोषित कर दिया, खुतबा पढ़ा पढ़वाया अपने नाम का और अपने नाम का सिक्का ढलवाया। तो ये औरंगज़ेब के समय में दो विद्रोह का चर्चा किया, बाकी विद्रोह का भी चर्चा हम एक एक करके करेंगे। अभी इतना ही रहने दीजिए, नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं। धन्यवाद।